Friends, welcome to Eklavya coaching classes. Eklavya coaching classes की इस वीडियो में आज हम वीकली करंट अफेयर्स को देखने जा रहे हैं। मित्रों, इस क्रम में आज के हमारे कुछ टॉपिक्स इस प्रकार हैं, जैसे काला नमक चावल महोत्सव, मिशन नगरोदय कार्यक्रम, आत्मनिर्भर निवेश मित्र पोर्टल, मेरा राशन मोबाइल ऐप जैसे बहुत सारे टॉपिक्स को आज हम कवर करेंगे। इस क्रम में आज का हमारा पहला टॉपिक क्या है? काला नमक चावल महोत्सव। मित्रों, आपको सबसे पहले दिमाग में यह आ रहा होगा इसका नाम काला नमक क्यों पड़ा और यह क्या अन्य चावल की तरह सफ़ेद नहीं होता? नहीं, ऐसा नहीं है, अन्य चावल की तरह सफ़ेद ही होता है। इसका नाम इसके भूसी की रंग के वजह से पड़ा, क्योंकि इसकी भूसी जो होती है वह कैसी होती है? काली होती है। इसकी भूसी कैसी होती है? काली होती है, इसलिए इसका नाम क्या पड़ गया? काला नमक चावल। फिर इस महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? किस महोत्सव का? काला नमक चावल महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया? तो इसका आयोजन उत्तर प्रदेश में किया गया। जिला कौन सा पड़ता है? सिद्धार्थनगर जिले में किया गया। यह तीन दिवसीय महोत्सव है। तेरह मार्च 2021 से इसका शुभारंभ किया गया। इसके पहले, मतलब इसके पहले का मतलब है काला नमक चावल महोत्सव के पहले उत्तर प्रदेश सरकार ने स्ट्रॉबेरी महोत्सव और जागरी महोत्सव का भी क्या किया है? आयोजन किया है। यहाँ पे जागरी का अर्थ होता है मित्रों गुड़। जागरी का मतलब होता है गुड़। तो गुड़ महोत्सव का आयोजन कहाँ पे किया था? लखनऊ में। और स्ट्रॉबेरी महोत्सव का आयोजन कहाँ पे किया था? झांसी में। यदि आपसे मित्रों पूछता है स्ट्रॉ-, स्ट्रॉबेरी महोत्सव का आयोजन कहाँ पर किया गया, तो जाहिर सी बात है उत्तर प्रदेश सरकार कर रही है तो उत्तर प्रदेश में ही होगा। जागरी महोत्सव का आयोजन कहाँ पे किया गया? अगर लखनऊ में हो रहा है तो जाहिर सी बात है कौन सी सरकार करेगी? उत्तर प्रदेश सरकार की करेगी। मित्रों, ये जो भी महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है, इन महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है आत्मनिर्भर भारत स्कीम के तहत। आत्मनिर्भर भारत स्कीम में आता है एक लोकल फॉर वोकल। क्या चीज़? Local for vocal, local for vocal, in scheme के तहत इसका आयोजन किया गया। ठीक है मित्रों, तो है क्या इस महोत्सव का आयोजन? आत्मनिर्भर भारत, कौन सा? आत्मनिर्भर भारत के अभियान और लोकल फॉर वोकल अभियान के तहत चयनित उत्पादों, एक जिला एक उत्पाद, अर्थात एक जिला एक उत्पाद को बढ़ावा देने के लिए किया गया। यहाँ पे मित्रों एक जिला एक उत्पाद का मतलब होता है, हम लोग ऐसे समझ सकते हैं एक जिला एक उत्पाद को कि कोई एक निश्चित क्षेत्र या जिला है जहाँ पे कोई वस्तु उत्पादित हो रही है, वह वस्तु वहीं पे उत्पादित हो रही है, वो भी उत्कृष्ट कोटि की, अर्थात यह जो वस्तु उत्पादित हो रही है उस जिला के लिए पूरक हो गई, अर्थात वस्तु के नाम पे जिला जाना जाने लगा और जिला के नाम पे वह वस्तु जाना जाने लगा। जैसे हम लोग लेते हैं लीची, लीची लीची कहाँ होती है? मुजफ्फरपुर में। मुजफ्फरपुर का मतलब हो गया लीची और लीची का मतलब हो गया मुजफ्फरपुर। इसी तरह जा-, दार्जिलिंग की हम लोग देखते हैं चाय, चाय का मतलब हो गया दार्जिलिंग और दार्जिलिंग का मतलब हो गया चाय। इसी प्रकार से क्या हो गया है, सिद्धार्थनगर में काला नमक चावल, काला नमक चावल का मतलब सिद्धार्थनगर और सिद्ध-, सिद्धार्थनगर का मतलब हो गया काला नमक चावल।
तो एक जिला मतलब पर्टिकुलर उसी जिले में, सिद्धार्थनगर में ही एक उत्पाद यानी कि काला चावल उत्पादन हो रहा है, जिसको बढ़ावा देने के लिए इस प्रकार का महोत्सव का क्या किया जाता है, आयोजन किया जाता है। ये चावल उच्च गुणवत्ता वाला होता है। भूसी के रंग की वजह से इसे काला नमक चावल का नाम दिया गया। यह प्रोटीन, फाइबर और विटामिन जैसे महत्वपूर्ण तत्वों से क्या होता है, भरपूर होता है, अर्थात ये सभी इसमें पाए जाते हैं। शरीर के लिए कैसा होता है, लाभदायक होता है। इस चावल का संबंध किससे है, बुद्ध काल से। अर्थात कभी प्रश्न पूछता है किस चावल का संबंध बुद्ध काल से है, तो काला नमक चावल का संबंध किससे है, बुद्ध काल से है। बुद्ध काल से संबंध होने के कारण इसे क्या कहा जाता है, बुद्ध चावल भी कहा जाता है। क्या भी आपसे प्रश्न पूछता है कि बुद्ध चावल किसे कहा जाता है, कौन सा चावल बुद्ध चावल किसे कहा जाता है, तो काला नमक चावल को बुद्ध चावल की संज्ञा दी गई है। इसका उत्पादन कहाँ होता है, तराई बेल्ट में। कहाँ होता है, तराई क्षेत्र में होता है। तराई क्षेत्र में सर्वाधिक कहाँ पे होता है, हम लोग जानते हैं सर्वाधिक कहाँ पे होता है, सिद्धार्थनगर। सिद्धार्थनगर के अलावा ये गोरखपुर, कुशीनगर, गोंडा, महाराजगंज, संत कबीर नगर जैसे क्षेत्रों में भी इसका क्या होता है, उत्पादन होता है। इसको उत्तर प्रदेश में काला मोती के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से इसको, काला मोती के नाम से भी जानते हैं। हमने इसका एक नाम पहले क्या देखा है, बुद्ध चावल। इसको हमने क्या देखा है पहले, बुद्ध चावल के नाम से भी देखा है हम लोगों ने। इसके अलावा इसका दूसरा नाम क्या है, काला मोती चावल। अर्थात इसके हम लोगों ने दो नाम देख लिए, एक नाम हो गया हमारा बुद्ध चावल, दूसरा हो गया काला मोती चावल। इसे 2013 में क्या दिया गया, जीआई टैग। जीआई टैग का मतलब होता है जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग। इसके अलावा एक और होता है जो काला चावल होता है, एक और चावल है जो काले रंग का होता है, वह मणिपुर में पाया जाता है। मणिपुर में जिसे हम लोग क्या कहते हैं, चखाओ चावल। क्या कहते हैं, चखाओ चावल। इसे भी जीआई टैग प्राप्त है, याद रखिएगा मित्रों, इसे भी जीआई टैग प्राप्त है। दोनों में क्या अंतर है, अर्थात काला नमक का रंग भी काला है, चखाओ का रंग भी काला है, सिर्फ अंतर हम लोग देख पाएंगे इसके नाम से, नाम से और पहचान। ये थोड़ा सा कैसा होता है, चिपचिपा टाइप का होता है। कैसा होता है, चिपचिपा टाइप का। और काला मोती अत्यंत सुगंधित होता है, सुगंधित होता है, अर्थात खाने में बहुत सुगंध देता है। हम लोग अभी जीआई टैग के बारे में देखें, थोड़ा सा जीआई टैग के बारे में हम लोग देख लेते हैं। इसका इंग्लिश में क्या कहते हैं, जियोग्राफिकल इंडिकेशन टैग। जैसा हमने बताया किसी एक पर्टिकुलर क्षेत्र है जहाँ पे कोई वस्तु उत्पादन उत्पादित होती है तो उस क्षेत्र के नाम से उस वस्तु को जाना जाता है। तो इसीलिए जियोग्राफिकल का मतलब कि उस क्षेत्र के लिए पर्टिकुलर क्या होती है, एक इंडिकेशन होती है कि वह वस्तु वहीं पे उत्पादित होती है। ठीक है, तो जीआई टैग कितने वर्ष के लिए दिया जाता है, तो यह दस वर्ष के लिए दिया जाता है, यह जीवन भर के लिए नहीं दिया जाता। याद रखिएगा मित्रों, जीआई टैग जीवन भर के लिए नहीं दिया जाता है। इसका समय कितना होता है, सिर्फ दस वर्ष के लिए होता है। इसके अलावा जब इसका दस वर्ष का सर्टेन टाइम ऑफ पीरियड समाप्त होता है, अर्थात टेन ईयर्स के time period, certain time period क्या होता है, खत्म होता है, तो इसे फिर से अप्लाई करना पड़ता है।
भारत में पहला जीआई टैग किसे दिया गया? तो दार्जिलिंग चाय को दिया गया था। कब? ईयर 2004 में। अर्थात सबसे पहले ईयर 2004 में दार्जिलिंग चाय को जीआई टैग दिया गया। ये बहुत बार पेपर में आ चुका है। इसके अलावा दूसरा जो जीआई टैग दिया था वो किसे दिया गया था? अरन अरनमुला कन्नाड़ी को। ये कहाँ है? केरल में है। ठीक है मित्रों, अब हमारा दूसरा टॉपिक क्या है? मिशन नगरोदय। हम लोग देखने वाले हैं मिशन नगरोदय। तो ये किस राज्य में है मनाया जा रहा कार्यक्रम है? यह मध्य प्रदेश राज्य में मनाया जाने वाला कार्यक्रम है। ये जो मिशन नगरोदय है इसका काम कुछ नहीं, सिर्फ इतना सा जान लीजिएगा, ये शहरी निकाय में होने वाले चुनाव को, कार्यक्रमों को लक्षित करने वाला कार्यक्रम है। कैसा है कि जो शहर में निकाय चुनाव होने वाले हैं, जो ये निकाय चुनाव होने वाले हैं, इन निकाय चुनाव को लक्षित करने वाला ये कैसा है कार्यक्रम है। थोड़ा सा मध्य प्रदेश की जान लेते हैं जानकारी। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? शिवराज सिंह चौहान। राजधानी भोपाल हो गई। लोकसभा सीटें उनतीस है। महत्वपूर्ण बातें हैं कि ये लोकसभा, विधानसभा और राज्यसभा सीटें कई दफ़ा पेपरों में पूछी जाती है, तो इसलिए हमेशा याद रखना है कि मध्य प्रदेश की लोकसभा सीट कितनी है? उनतीस है। विधानसभा सीट कितनी है? दो सौ तीस है। और राज्यसभा सीट कितनी है? ग्यारह है। उम्मीद करते हैं मित्रों समझ में आया होगा। अगला टॉपिक हमारा है आत्मनिर्भर निवेश मित्र पोर्टल। क्या है? आत्मनिर्भर निवेश मित्र पोर्टल। मित्रों इस पोर्टल का विकास, इस पोर्टल का विकास किसने किया? तो वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय। किसने? वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के अधीन एक विभाग उद्योग एवं आंतरिक व्यापार संवर्धन। किसने किया? आंतरिक, किसने किया? उद्योग और आंतरिक विभाग संवर्धन द्वारा इसका क्या किया गया? विकसित किया गया। एक बार फिर से आप नाम याद रखिएगा मित्रों, किसने? उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग द्वारा इसका क्या किया गया है? विकास किया गया है। यह उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग किस मंत्रालय से संबंधित है? तो यह वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय से संबंधित है। ये जो है ना उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग, इससे शॉर्ट फॉर्म कहते हैं डीपीआईटी, डिप्टी, ठीक है ना। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य होता है घरेलू निवेश को बढ़ावा देना, ठीक है मित्रों। अर्थात इस पोर्टल का विकास करने का मतलब है, इसमें शब्द ही छिपा हुआ है निवेश मित्र, अर्थात कि हमें घरेलू निवेश को क्या देना है? बढ़ावा देना है, जिससे हमारी अर्थव्यवस्था को क्या हो सके, मजबूती प्रदान हो सके। इसके अलावा मित्रों हम ये देखते हैं कि यह पोर्टल इन्वेस्ट इंडिया के अंतर्गत आता है। आपसे कभी पूछेगा मित्रों, आपसे कभी प्रश्न पूछ सकता है कि यह पोर्टल कौन सा पोर्टल? आत्मनिर्भर निवेश पोर्टल। कौन सा आत्मनिर्भर निवेश पोर्टल किसके अंतर्गत आता है? तो मित्रों यह इन्वेस्ट इंडिया के अंतर्गत आता है। किसके अंतर्गत आता है? इन्वेस्ट इंडिया के अंतर्गत आता है। यह एक समर्थित डिजिटल निवेश प्रोत्साहन सुविधा टीम जो इन्वेस्ट इंडिया विशेषज्ञों के साथ सीधे जुड़ने एवं घरेलू निवेश सुविधा प्रदान करने के लिए, अर्थात क्या होता है, कोई एक टीम होगी, उस टीम के साथ आप सीधे जुड़कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ है, ठीक है ना। मतलब इसमें मित्रों यही लिखा है कि आप अवसर खोजने, ठीक है ना, आपके जो प्रॉब्लम्स होगी उन प्रॉब्लम्स का निराकरण करने के लिए और बहुत सारी मतलब कि ज़मीन उपलब्ध आदि जानकारी के लिए ये क्या हो, ये क्या है, आपके लिए लाभदायक है। इसमें ज़्यादा कुछ आपको इन दोनों के बारे में नहीं पढ़ना है, सिर्फ आपको यही देखना है मित्रों कि ये किस मंत्रालय से संबंधित था, पर्पस क्या था। तो पर्पस हम लोगों ने देख लिया है कि इसका पर्पस क्या था कि घरेलू निवेश को बढ़ावा देना। किसको बढ़ावा देना मित्रों? घरेलू निवेश को बढ़ावा देना, इसका मेन पर्पस यही है। इसके अलावा मित्रों आपको पीडीएफ हमारे WhatsApp group पे उपलब्ध करा दी जाएगी, आप पीडीएफ वहां से देख के पढ़ लीजिएगा, ये पूरा आपको पढ़ने और जानने की ज़रूरत नहीं है। अब हमारा अगला टॉपिक है मेरा राशन मोबाइल ऐप। मेरा राशन मोबाइल ऐप मित्रों, मेरा राशन मोबाइल ऐप जो है ये किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? तो यह आता है केंद्रीय उपभोक्ता मंत्रालय, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय। आपको इस मंत्रालय का नाम याद रखना पड़ेगा। मंत्रालय का नाम क्या है? केंद्रीय उपभोक्ता मंत्रालय, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय। आपको इसको हर हाल में याद रखना पड़ेगा। ये जो मेरा राशन मोबाइल ऐप आता है वो आता है one nation one ration card. किसके तहत आता है? One nation one ration card के तहत आता है। ये लिखा है one nation one ration card के तहत इसे कवर दिया गया है। ये one nation one ration card बत्तीस राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में क्या है, लागू है। क्या है? केंद्र शासित प्रदेशों में लागू है। तो one nation one ration card में एक स्कीम आती है खाद्य सुरक्षा प्रणाली। खाद्य सुरक्षा प्रणाली के तहत वन सॉरी मित्रों, जो one nation one ration card प्रणाली है वह देश में खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत लगभग उनहत्तर करोड़ लाभार्थियों को सम्मिलित करती है। अर्थात जो one nation one ration card है उसके तहत क्या आता है, हमारा नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट। इस नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत जितने भी लोग सम्मिलित हैं वह सभी इससे लाभान्वित होते हैं। किससे? वन नेशन वन कार्ड प्रणाली के माध्यम से। इसके अलावा मित्रों यह वन नेशन वन कार्ड प्रणाली की सुविधा के लिए सरकार, मतलब क्या होता है कि ये जो one nation one ration card प्रणाली है, कोई आपके गांव में पीडीएस की दुकान होगी, पीडीएस का मतलब कि होता है राशन की दुकान कोई होगी। आप इस मोबाइल ऐप के माध्यम से, किस मोबाइल ऐप के माध्यम से, मेरा राशन मोबाइल ऐप के माध्यम से आप यह जान पाएंगे कि जहां पर मैं हूं, मैं जिस राज्य में हूं उस राज्य में निकटतम मेरे से सबसे करीब कौन सी दुकान है जो मुझे राशन उपलब्ध कराएगी पीडीएस प्रणाली के तहत। यह सुविधा कौन उपलब्ध कराता है? कौन उपलब्ध कराता है आपका? मेरा राशन मोबाइल ऐप। और वन नेशन वन कार्ड का मतलब क्या होता है? मान लीजिए मित्रों, ये आप कहीं पे काम कर रहे हैं, भारत के किसी भी कोने में आप क्या है काम कर रहे हैं, कभी आप गुजरात में हैं तो कभी आप मद्रास में हैं तो कभी महाराष्ट्र में हैं, तो कभी आप बैंक कहाँ पे हैं, उड़ीसा में। तो आप हमेशा काम के सिलसिले में क्या हो रहे हैं, घूम रहे हैं, कभी इधर गए, कभी इधर गए, कभी इधर गए, कभी इधर गए। तो वन नेशन मतलब कि आप एक ही राशन कार्ड के माध्यम से जिस भी राज्य में जाएंगे उस राज्य में आप अपने नाम का राशन क्या कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं बिना किसी बाधा के। वर्तमान में क्या होता है कि हमारा गांव या कि हमारा नाम जिस पीडीएस की दुकान में अर्थात राशन की दुकान में नाम हमारा जहां पे जुड़ा होगा, हम अपना राशन सिर्फ वहीं से प्राप्त कर सकते हैं, उसके अलावा कहीं से नहीं प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन जब वन नेशन वन कार्ड लागू हो जाएगा तो हम देश के किसी भी कोने, चाहे जम्मू कश्मीर हो, चाहे तमिलनाडु हो, चाहे बंगाल हो, चाहे अरुणाचल, चाहे जो भी राज्य हो, किसी भी राज्य में जाकर हम किसी भी दुकान से, मतलब कि जो राशन की दुकान होगी पीडीएस से संबंधित, वहाँ से जाके हम क्या ले सकते हैं, राशन ले सकते हैं। सिर्फ इसका सिंपल सा अर्थ यही है। अब हम लोगों ने नाम लिया था कि वन राशन, मतलब कि वन राशन वन कार्ड किसके तहत, रा, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत आने वाले सभी लोगों को क्या करता है, लाभान्वित करता है। तो अब हम लोग देखते हैं राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम होता क्या है। तो मित्रों, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 सितंबर 2013 में क्या किया गया, अधिसूचित किया गया, मतलब इसे लाया गया। इसमें क्या है, गरिमापूर्ण जीवन जीने के लिए लोगों को वहनीय मूल्य, वहनीय मूल्य का मतलब होता है कि उचित मूल्य। यदि कोई गरीब है जो सिर्फ महीने का पंद्रह रुपये खाने पे खर्च कर सकता है तो उसे उतने रुपए में ही क्या करना, भोजन उपलब्ध कराना। कैसा भोजन उपलब्ध होना चाहिए, गुणवत्तापूर्ण भोजन उपलब्ध कराना। यह जिम्मेदारी होती है राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम की, ठीक है ना। तो वही लिखा हुआ यहाँ पे कि गरिमापूर्ण जीवन जीने के लिए लोगों को वहनीय मूल्य पर, वहनीय मूल्य पर अच्छी गुणवत्ता के खाद्य पदार्थों की उपलब्धता सुनिश्चित करना, जिससे मानव जीवन के मानव जीवन चक्र दृष्टिकोण में खाद्य एवं पौष्टिक सुरक्षा प्रदान की जा सके। जैसा मैंने बताया कि अगर किसी को महीने में डेढ़ सौ रुपये खर्च करना है तो उसे उतने रुपए में ही उत्कृष्ट कोटि का पोषण युक्त भोजन उपलब्ध कराया जाए, जिससे वह उच्च कोटि की जीवन यापन या कि जीवन शैली जी सके। ठीक है, इसके अलावा मित्रों ये आप पूरा पढ़ लीजिएगा, आपको ये सब पीडीएफ में दे दिया जाएगा। पीडीएफ की लिंक आपको WhatsApp group में अवेलेबल करा दी जाएगी पीडीएफ, और WhatsApp group का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। ये आप पूरा पढ़ लीजिएगा मित्रों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, हर हाल में आपको इसे याद करना है। ये भी आपको याद करना पड़ेगा मित्रों। इसके अलावा मित्रों आपको अंत्योदय योजना, कौन सी योजना? अंत्योदय योजना। तो इसकी शुरुआत दिसंबर 2000 में की गई थी। इसका मेन कारण क्या होता है, जो गरीबी रेखा होती है, मान लीजिए गरीबी रेखा, गरीबी रेखा के नीचे वाले लोगों को क्या करना, भोजन उपलब्ध कराना। कितना है भोजन उपलब्ध कराना? प्रति माह 25 किलोग्राम। कितना? प्रति माह 25 किलोग्राम भोजन उपलब्ध कराना। फिर 2000 में दो में से बढ़ा के कितना कर दिया गया? 35 किलोग्राम कर दिया गया। कब बढ़ाया गया? 2002 में बढ़ा के 35 किलोग्राम कर दिया गया। अगला टॉपिक है मित्रों हेरात त्योहार। कौन सा? हेरात त्योहार। ये किस राज्य में मनाया जाता है? तो इस ये मनाया जाता है जम्मू कश्मीर। आपको मित्रों याद रखना इंपॉर्टेंट भी है कि हेरात त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? जम्मू कश्मीर में मनाया जाता है। कौन मनाते हैं? कश्मीरी पंडितों द्वारा यह मनाया जाता है। किसके द्वारा? कश्मीरी पंडितों द्वारा। हेरात क्या है? संस्कृत भाषा का शब्द है। किस भाषा का? संस्कृत भाषा का शब्द है, जिसका मतलब होता है हर रात्रि या कि शिवरात्रि। आपको याद रखना है कि पहली चीज़ त्यौहार कहाँ मनाया जाता है, किस भाषा का है? संस्कृत भाषा का शब्द है, जिसका अर्थ क्या हुआ? हर रात्रि या शिवरात्रि। इसमें क्या होता है कि ये जो कश्मीरी पंडित होते हैं, इनका मानना है या मान्यता है कि देवी पार्वती के साथ भगवान शिव की शादी के रूप में इस त्यौहार को क्या है, मनाते हैं। कि भगवान शिव और देवी पार्वती की शादी हो रही और इस रूप में यह इस त्यौहार को क्या करते हैं, मनाते हैं। इस त्यौहार को कश्मीर में बटुकनाथ की पूजा के रूप में मनाया जाता है। किसकी? बटुकनाथ की पूजा के रूप में मनाया जाता है। उम्मीद करते हैं मित्रों समझ में आएगा। आप इस बात को याद जरूर रखिएगा, हेरात त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? जम्मू कश्मीर में मनाया जाता है। अगला है कि सर्वप्रथम कौन सी भारतीय खिलाड़ी है, कौन सी भारतीय महिला खिलाड़ी जिसने दस हजार अंतर्राष्ट्रीय रन बनाए? किसने? दस हजार अंतर्राष्ट्रीय रन बनाने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है? मिताली राज। तो दो सौ तेरहवां, यहाँ पे तेईसवां नहीं है, दो सौ तेरहवां है। दो सौ तेरहवां मैच में, दो सौ तेरहवां याद रखिएगा, टू वन थ्री, दो सौ तेरहवें मैच में इन्होंने सात हज़ार रन का आंकड़ा प्राप्त किया और इन्होंने तीनों ही फॉर्मेट में मिला के दस हज़ार रन बनाने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी है। किसमें? तीनों फॉर्मेट में दस हज़ार रन बनाने वाली।
तीनों फॉर्मेट में मिलाकर दस हज़ार रन बनाने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी हैं और विश्व की दूसरी महिला खिलाड़ी बनी हैं। इसके अलावा मित्रों ओलंपिक में, किसमें? ओलंपिक में क्वालिफाई करने वाली देश की पहली तलवारबाज, अर्थात अभी तक इनके अलावा कौन? भवानी देवी। भवानी देवी से पहले किसी ने भी तलवारबाजी के क्षेत्र में ओलंपिक में क्वालिफाई नहीं किया था। किसने क्वालिफाई किया है? भवानी देवी ने। आपको याद रखना है क्योंकि यहाँ पे पहली बार शब्द का प्रयोग किया गया। जहाँ कहीं भी पहली बार सर्वप्रथम केवल शब्द का प्रयोग करेगा मित्रों, आपको वहाँ हर हाल में अंडरलाइन करना पड़ेगा, आपको ध्यान देना पड़ेगा। तो ओलंपिक में क्वालिफाई करने वाली पहली तलवारबाज कौन है? भवानी देवी। ठीक है मित्रों, तो इनका पूरा नाम आप पढ़ लीजिएगा। हंगरी विश्व कप में इन्होंने टोक्यो ओलंपिक में क्या किया था? स्थान आरक्षित किया था। मतलब हंगरी में क्या हो रहा था? विश्व कप हो रहा था, जहाँ पे यह जीती और ओलंपिक के लिए क्या कर गई? क्वालिफाई कर गई। वर्तमान में इनकी रैंक कितनी है? पैंतालीसवीं वर्तमान में इनकी रैंक है। इसके अलावा मित्रों हम लोग जानते हैं वैक्सीन पासपोर्ट, किसके बारे में? वैक्सीन पासपोर्ट के बारे में। आपने पहली बार यह शब्द सुना होगा, वैक्सीन पासपोर्ट। पासपोर्ट सभी लोग जानते हैं कि एक देश से दूसरे देश में यात्रा करने के लिए, एक देश से क्या होता है, दूसरे देश में क्या करने के लिए, यात्रा करने के काम आता है। लेकिन वैक्सीन पासपोर्ट पहली बार शब्द आया है समझ में या कि सुनने में, तो इसका सिंपल सा अर्थ क्या होता है कि वैक्सीन पासपोर्ट एक ई वैक्सीन सर्टिफिकेट है। क्या है? ई वैक्सीन सर्टिफिकेट। ये एक डज, ये क्या होता है? डिजिटल होता है, डिजिटल सर्टिफिकेट होता है। यही लिखा है ई वैक्सीन सर्टिफिकेट होता है जो आपको एक देव, एक देश से दूसरे देश में प्रवेश की क्या दे रहा है? अनुमति। वर्तमान समय में क्या हो रहा है मित्रों? कोविड नाइन्टीन का समय चल रहा, कोविड नाइन्टीन, और ये कैसा है? पेंडेमिक का समय है, अर्थात महामारी का, महामारी के समय, अर्थात कोविड नाइन्टीन महामारी के समय कोई भी देश नहीं चाहेगा कि उसके देश में आने वाला नागरिक, उस कौन, उसके देश में जो भी नागरिक आए वह कैसा हो, उसके देश में आने वाला नागरिक किसी भी प्रकार से क्या करे, किसी भी प्रकार से जो महामारी है उसको फैलाने में क्या करे, हेल्प करे। इसलिए सरकार ने क्या किया, वैक्सीन पासपोर्ट का इजाद किया। इसमें क्या दिया गया है कि इससे यह पता चलेगा जो व्यक्ति ट्रैवल कर रहा है उसने वैक्सीन ली है अथवा नहीं ली है। इसके साथ साथ वह व्यक्ति कहाँ कहाँ गया है और कहाँ कहाँ से होके आया है, इन सब बातों का भी जानकारी किसमें दी जाएगी, इस वैक्सीन पासपोर्ट में उपलब्ध होगी। इसके अलावा ये कैसा है, एक प्रकार से व्यक्ति का हेल्थ कार्ड है। क्या है? व्यक्ति का हेल्थ कार्ड होगा और इसके द्वारा क्या होगा, पूरे देश में टीकेकरण से संबंधित डिजिटल आंकड़े क्या होंगे, उपलब्ध होंगे। कुल मिला के मित्रों आपको इस बात यह समझ में आ गया होगा कि ये क्या है, एक प्रकार से क्या है, वैक्सीन पासपोर्ट का मतलब ही हो गया कि वैक्सीन लगवाया हुआ व्यक्ति ही किसी देश में प्रवेश करेगा, अन्यथा नहीं, क्योंकि वह देश किसी भी प्रकार से नहीं चाहेगा उसके देश में फिर से महामारी क्या हो, फैले, इसलिए इसका क्या किया गया, इजाद किया गया। मित्रों उम्मीद करते हैं कि आपको दी गई जानकारी समझ में आई होगी। आज का सेशन मित्रों यहीं पर समाप्त होता है। आप यदि संबंधित विषय की पीडीएफ चाहते हैं, यदि आप संबंधित विषय की पीडीएफ चाहते हैं तो आप WhatsApp group से हमारे जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। मित्रों बहुत बहुत धन्यवाद आपका।